सुप्रभात बच्चों, हरिवंश राय जी के द्वारा लिखित दो कविताएँ आपके पाठ्यक्रम में थीं। उसमें से एक कविता के बारे में अभी, क्योंकि पिछले साल ये कविता पाठ्यक्रम से हटा दी गई थी, थर्टी परसेंट जो आपका सिलेबस रिड्यूस हुआ था उसके अंतर्गत। अब केवल एक कविता आपके पाठ्यक्रम में बचती है, उस कविता का शीर्षक है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। ये कविता आपको पढ़ा दी गई है। आज इस वीडियो के माध्यम से इस कविता के जो प्रश्नोत्तर विवेचना है उस पर आपको केंद्रित किया जाएगा। एक बार इसको ध्यान से देख लेंगे। तो पहले जो चार प्रश्न हैं इस पाठ के, वो आपकी आत्म परिचय कविता से हैं, जो कि अब पाठ्यक्रम में नहीं है। उसके बाद अंतिम जो दो प्रश्न बचते हैं, वो दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता से हैं, जो कि आपके पाठ्यक्रम में इस समय है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच पे आप फोकस करें। पांचवें प्रश्न में लिखा है, बच्चे किस बात की आशा से नीड़ों से झांक रहे होंगे? तो इस कविता में काव्यांश आया था, आपको पढ़ाया गया था। एक बार फिर उस काव्यांश की ओर चलते हैं। साथ ही साथ दूसरा जो प्रश्न है उसको भी देख लीजिए। दिन जल्दी जल्दी ढलता है कि आवृत्ति से कविता की किस विशेषता का पता चलता है। तो अब हम पहले कविता पे आते हैं। कविता के आप स्ट्रक्चर को एक बार देखें। कविता का जो शीर्षक है वह है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, और पहले काव्यांश में भी पंक्ति आती है जिसमें आता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है। साथ ही साथ दूसरे काव्यांश में भी पंक्ति आती है जिसमें कहा गया है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। ठीक है, और अंतिम काव्यांश में भी अंत में कहा गया है दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम विवेचना कर रहे हैं। पहले इस तीन काव्यांश को आपने देखा, तीन काव्यांश में दिन जल्दी जल्दी ढलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है और दिन जल्दी जल्दी ढलता है, और कविता का शीर्षक क्या है? दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो आप देख रहे हैं कि ये पंक्ति शीर्षक सहित केवल चार बार रिपीट हुई है। बाकी किसी भी काव्यांश में कोई भी पंक्ति ऐसी नहीं है जो एक से अधिक बार रिपीट हुई हो, ये आप देख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह जो पंक्ति है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, यह कविता की स्थायी है। स्थायी किसको कहते हैं? वो पंक्ति स्थायी या टेक कहलाती है जो अनेकों बार किसी कविता या किसी गीत में आती है, वो पंक्ति स्थायी या टेक कहलाती है। तो यहाँ दिन जल्दी जल्दी ढलता है, यह इस कविता की स्थायी या टेक है। टेक और स्थायी आपको समझ में आ गया होगा कि कोई लाइन फ्रिक्वेंट यूज में आती है जब कविता में या गीत में, तो उसको हम क्या कहते हैं? टेक या स्थायी कहते हैं। अब बच्चों, अगर हम इस कविता में से या किसी भी गीत में से जो एक लाइन, आपने गाने बहुत सारे सुने होंगे, उसमें जो एक लाइन कई कई बार आती है, रिपीट होके आती है, अगर वो लाइन उस गीत में या कविता में ना हो तो आपको नज़र आएगा कि उसमें से संगीत समाप्त हो गया।
यानी जो टेक और स्थायी होता है, उसका कार्य होता है किसी काव्य रचना में संगीत डालना। और यदि उसी रचना में से उस टेक को या स्थायी को अलग निकाल देंगे तो इसका मतलब यह है कि आपने उसमें ये अलग कर दिया। तो अगर मैं भी इस कविता में से दिन जल्दी जल्दी ढलता है हटा दूँ तो आपको एक कविता सी नज़र नहीं आएगी। तो इस पंक्ति मात्र के प्रयोग से आप कह सकते हैं कि इस कविता को सौंदर्य मिला है, संगीत मिला है और एक रिदम इस कविता को मिली है। तो इस कविता में इस पंक्ति की जो आवृत्ति है वो इस पूरी की पूरी कविता को गेयता प्रदान करती है, म्यूजिक प्रदान करती है, संगीत प्रदान करती है। ये पंक्ति अगर नहीं होगी तो कविता तो तब भी बचेगी, कविता तब भी रहेगी, लेकिन इसमें संगीत नहीं होगा। तो इस पंक्ति की आवृत्ति से हमें ये पता चलता है कि इस कविता में संगीत है। पांचवा जो प्रश्न है, बच्चे किस बात की आशा से नीड़ों से झांक रहे होंगे? काव्यांश पे चलते हैं। ये वो काव्यांश है जहाँ ये पंक्ति आई है कि बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे। यह ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। जब शाम का समय होता है, चिड़िया अपने बच्चों की के लिए भोजन की तलाश में अपने घोंसले से दूर चली जाती है। तो बच्चों में एक उत्सुकता रहती है कि कब उसके जो गार्जियन हैं, उसके संरक्षक हैं, वो घर पे आएंगे और उसके लिए कुछ ना कुछ खाने का लेके आएंगे। हम में से अगर हम बचपन में हैं, हमारे जो पेरेंट्स हैं कहीं बाहर गए होते हैं, तो जब हम छोटे थे, कल्पना करें अब तो हम बारहवीं क्लास में हैं, तो जब छोटे होते हैं बच्चे तो जैसे ही मम्मी पापा कहीं बाज़ार या कहीं किसी भी काम से गए होते हैं, जब वो घर वापस आते हैं तो वो देखते रहते हैं कि हाथ में क्या लेके आए हैं, कुछ खाने पीने की चीज़ें लेके आए हैं क्या। यानी घर में बच्चे अपने गार्जियंस की प्रतीक्षा करते हैं कि वो बाहर गए हैं तो अपने लिए कुछ ना कुछ खाने का सामान भी लेके आएंगे। दूसरी बात क्या होती है कि बच्चों को अपने संरक्षक से जो मिलने वाला प्यार है वो कुछ समय के लिए वो उस प्यार से विरत हो जाते हैं और वो प्यार फिर काफ़ी देर बाद उन बच्चों को मिलता है। तो ये जो बीच की दूरी होती है, बीच का जो समय काल होता है जब पेरेंट्स अपने बच्चों के पास में नहीं होते, वो बच्चों में थोड़ा सा महसूस करने वाली बात होती है कि वो अभी यहाँ पे नहीं है। और जैसे ही वो आते हैं तब वो बड़ी उम्मीद से, आशा से उनके हाथों में क्या-क्या लेके आए हैं वो चीज़ देखते हैं। तो यहाँ चिड़िया के बच्चों के माध्यम से कवि ने एक बात कही है कि घोंसले में, नीड का मतलब होता है घोंसला, घोंसले में चिड़िया के बच्चे बार बार बाहर झांकते हैं, इस प्रत्याशा से झांकते हैं कि शीघ्र ही उनके जो गार्जियन हैं, चिड़ा चिड़िया, वो उनके पास पहुंचेंगे और बड़ी जल्दी उनको भोजन भी मिलेगा और अपने माता पिता का प्रेम भी मिलेगा। और दूसरी ओर जब चिड़िया जो घर से बाहर गई हुई है, वो भी जब अपने बच्चों से दूर होती है तो थोड़ा सा उसमें भी एक चिंता रहती है कि पता नहीं मेरे बच्चे जब मैं वापस जाऊंगी सुरक्षित मुझे मिलेंगे नहीं मिलेंगे। और शाम का समय जब हो जाता है तो वो जो चिंता है चिड़िया की अपने बच्चों के प्रति और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि अंधेरे में चिड़िया मार्ग भटक सकती है, तो हो सकता है कि पूरी रात वो अपने बच्चों तक ना पहुँचे। इसलिए दिन ढलने से पहले वो चिड़िया भी अपने बच्चों के पास में जल्दी से जल्दी पहुँच जाना चाहती है और यही ख्याल कि बच्चे अकेले होंगे, चिड़िया आँखों में चंचलता भर देता है। तो ठीक है बच्चों, ये दो प्रश्न आपके इस कविता से संबंधित हैं। बाकी जब आपको नोट्स लिखवाए जाएंगे तब अलग से वो आपको उस भाषा में लिखवाए जाएंगे। अब ये केवल वीडियो के माध्यम से विवेचना आप तक भेजी जा रही है। धन्यवाद।